दोस्तों, अगर आप लोगों को सिर्फ इतना सीखना है कि YouTube video के लिए Pixellab एप्लीकेशन के द्वारा Thumbnail kaise bnaye या YouTube video के लिए हम बेटर Thumbnail kaise bnaye, तो आप दो मिनट का वीडियो स्किप कर दीजिए और डायरेक्ट आप पॉइंट पर पहुंच जाइए, वहां से आप सीख लीजिए कि Thumbnail kaise bnate हैं। और अगर आपको यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जाननी है जिनको समझना, जहां से आपके चैनल को बूस्ट मिलने वाला है, तो आप थोड़ा सा दो मिनट समय यहां पर आप मुझे दे दीजिए। अब दोस्तों यहां पर मैं बात करने वाला हूं कि कोई भी व्यक्ति हमारे वीडियो पर क्लिक कब करता है और ये क्लिक कब करता है, तो इस विषय में मैं आपको बताऊंगा। तीन कारण होते हैं, तीन चीजों में से एक चीज अगर आपके चैनल के वीडियो पर है तो कोई भी व्यक्ति आपके वीडियो पर क्लिक कर देगा। अब वो तीन चीजें क्या हैं दोस्तों, सबसे पहला यहां पर अहम पॉइंट काम करता है कि आपने वीडियो अपलोड कर दिया, अगर आपकी फेस वैल्यू पहले से थी, मतलब कोई भी व्यक्ति आपको जानता था, आपके चैनल को नाम जानता था, तो दोस्तों यार वो ऑटोमेटिक क्लिक कर देगा, ये बंदा था, ये अच्छा बताता था मुझे, चलो मैं इसका वीडियो देख लेता हूं, तो सिंपल सा वो आपके वीडियो पर क्लिक कर देगा। ठीक है, ये तो पहला केस हो गया। अब पहले केस में क्या, आप एक नए यूट्यूबर हो तो आपकी भाई फेस वैल्यू तो है नहीं, तो पहला वाला पॉइंट आपका फ्लॉप हो चुका है। ठीक है, अब आता है हमारा दूसरा पॉइंट। अब दूसरा पॉइंट क्या होता है, देखिए आपका जो फेस वैल्यू की वजह से तो कोई व्यू आएगा नहीं, ठीक है, आप क्योंकि है नहीं फेस वैल्यू, आएगा क्या। ठीक है, अब यहां पर दूसरा पॉइंट ये आता है कि आपने कैसा भी वीडियो अपलोड कर दिया है, ठीक है, ये मैटर नहीं करता, और आपके वीडियो पर व्यूज अच्छे हैं। जैसे कि आप सपोज करिए आपने वीडियो अपलोड किया Pixellab एप्लीकेशन के द्वारा Thumbnail kaise bnaye, हालांकि आपके वीडियो पर Thumbnail अच्छा नहीं लगा, लेकिन क्या हुआ, आप इन केसेस आपके वीडियो पर व्यूज आ गए अच्छे खासे, तो बंदा क्या करेगा, कोई बंदा सर्च करके आएगा Pixellab से thumbnail kaise bnaye, तो उसको आपका वीडियो मिलेगा। आपका Thumbnail तो बेटर नहीं था लेकिन उस पर व्यूज अच्छा था, तो बंदा कहेगा इतने लोगों ने देखा, मतलब इसका कॉन्टेंट बेटर होता होगा। ठीक है, तो यहां पर दोनों केस आपके पास नहीं है। देखिए आपके फेस वैल्यू नहीं है, आपके वीडियो पर व्यूज भी नहीं है, ये दोनों पॉइंट आपके यूं फ्लॉप हो गए भाई। अब यहां पर हमारा तीसरा पॉइंट काम करता है जो कि सबसे कारगर पॉइंट होता है। अब ये तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरे पॉइंट में जब दोनों पॉइंट फ्लॉप हो जाते हैं तो अब हमारे वीडियो का Thumbnail वर्क करता है। जैसे कि स्टार्टिंग में आपके पास व्यूज भी नहीं आते हैं, फेस वैल्यू भी नहीं है, तो हमारा व्यक्ति कोई भी है तो Thumbnail के अकॉर्डिंग हमारे से जुड़ता, हमारे वीडियो को क्लिक करता, वॉच करता है। तो दोस्तों यार हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप Pixellab एप्लीकेशन के द्वारा एक बेटर से बेटर Thumbnail Pixellab से कैसे बना सकते हो। और सिर्फ Thumbnail बनाना ही नहीं है, Thumbnail बनाएंगे और सेव करेंगे उसकी क्वालिटी बेकार हो जाएगी। यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं एक एचडी से एक्स्ट्रा क्वालिटी में, जो कि Pixellab ने फीचर दे दिया, किसी ने शायद नहीं बताया होगा, उस एक्स्ट्रा क्वालिटी में आपको अपने Thumbnail को सेव करना है जिससे कि आपका क्वालिटी खराब ना हो। तो दोस्तों यार सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा, आप चैनल पर नहीं तो SUBSCRIBE कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। और अब हम फालतू की बकवास ना करते हुए सीधे चलेंगे Pixellab एप्लीकेशन पर और आपको सब कुछ बताते। तो let's go. तो दोस्तों जब आप Pixellab एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो साइज दिखाई दे रहा है, ये साइज, इसको आपको YouTube thumbnail size में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए सिंपल से आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको थ्री डॉट मिलेगा, तो थ्री डॉट पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा इमेज साइज का एक ऑप्शन, इमेज साइज पर आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको मिलेगा कस्टम, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा आपको youtube thumbnail, तो आपको YouTube thumbnail चूज करना है एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, ओके का एक ऑप्शन मिलेगा तो आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब ये साइज है ना, हमारा YouTube thumbnail साइज कन्वर्ट हो चुका है। तो सिंपल सा सबसे पहले आप इसको डिलीट कर सकते हैं या नहीं भी कर सकते, वो चीज मैं आपको बता रहा हूं। अब यहाँ पर ये बैकग्राउंड आप देख पा रहे हो, तो इस बैकग्राउंड को आपको रखना कैसा है, किस कलर का आपको बैकग्राउंड रखना है, ठीक है। तो उसके लिए सिंपल सा करना है, यहाँ पर आपको कई ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन चार पांच ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पर, ठीक है। तो आपको बीच वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर एक आप देख पाएंगे गोल गोल हल्का सा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों इस प्रकार से आपको ऑप्शन मिलेंगे, सॉरी यहाँ पर आपको टेम्पलेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ये टेम्पलेट वाला, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा कलर का एक ऑप्शन, तो कलर पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप जो भी कलर लेंगे यहाँ पर आना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा कलर पर जाने के बाद कलर और ग्रेडियंट दो मिलेंगे, तो आपको कलर पे जाना है। कलर पे जाने के बाद अब कोई भी कलर आप लेंगे वो यहाँ पर आ जाएगा जिस पर आप Thumbnail को बनाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर कोई भी कलर आपको लेकर दिखाता हूँ, जैसे कि ग्रीन हो गया, कोई भी कलर इन the मतलब आपको जो अच्छा लगे यार, जो भी आपको ये जैसे कि कलर आपको चाहिए, ठीक है, तो ये कलर ले सकते हो, ये चाहिए तो ये ले सकते हो। तो यहाँ पर कोई भी आपको एक कलर चूज कर लेना, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ ये कलर मैंने चूज कर लिया, ठीक है, और यहाँ पर आपको सही पर टिक कर देना है। जैसे आप टिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर आप करना क्या है, लिखना भी और आपको अपना फोटो वगैरह भी ऐड करना है, Thumbnail में सब कुछ लगाना है। तो उसके लिए सिंपल सा करना है क्या, यहाँ पर आपको मिलेगा प्लस का एक ऑप्शन, तो प्लस पर क्लिक करना है। प्लस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फोटो लेने के लिए फ्रॉम गैलरी पर जाना है। तो फ्रॉम गैलरी पर जाएंगे तो फ्रॉम तो दोस्तों गैलरी से आपको अपना एक फोटो ले लेना और वो फोटो आपका पीएनजी में होना चाहिए। अब दोस्तों आप अपने फोटो को पीएनजी में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो इस पर मैंने पहले ही वीडियो बना दिया, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये फोटो मैंने गैलरी से सेलेक्ट कर लिया और ये ऑटोमेटिक पीएनजी में कन्वर्ट है। तो यहाँ पर आपको करना क्या, सिंपल सा एक सही का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर ये फोटो इस प्रकार से आ जाएगा। तो इसको सेलेक्ट करना और अपने अकॉर्डिंग इसको बड़ा छोटा जितना भी आप रखना चाहें वो आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर देखिए इसी के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता हूँ आपके अकॉर्डिंग, ठीक है। इसको एडजस्ट करने के बाद आप इसको लॉक कर देंगे तो इधर उधर नहीं जाएगा। तो लॉक करने के लिए सिंपल सा क्या है, यहाँ पर आपको प्लस के आइकन के पास यहाँ पर एक ई ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना और क्लिक करने के बाद यहाँ पर ताला दिखाई दे रहा है, लॉक कर देंगे इससे, ठीक है। अब आपका ये फोटो सेलेक्ट ही नहीं होगा जब तक आप लॉक हटाएंगे नहीं। तो आप यहाँ पर अब ये देखिए टेक्स्ट हो रहा है इधर उधर, लेकिन फोटो आपका यहाँ पर स्थायी रूप से जाम हो चुका है। अब आपको यहाँ पर कुछ लिखना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एक सिंपल वे में बताता हूँ और उसको सब कुछ एडिट वगैरह बताता हूँ। तो सिंपल सा यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है, टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर ए वाला एक ऑप्शन मिलेगा, ये वाला, तो ये पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एडिट पर जाएंगे। एडिट पर जाने के बाद जैसे कि मैं यहाँ पर आपको सिंपल सा बता देता हूँ Pixellab से Thumbnail kaise bnaye, पिक्सल और यहाँ पे L A B lab, Pixellab से, और यहाँ पर इस प्रकार से हम बताएंगे Pixellab से Thumbnail. यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सिंपल सा, आप देखेंगे इस प्रकार से Thumbnail और यहाँ पर मैंने ओके कर दिया, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर आ चुका है। अब आपको करना क्या है, ये आपका जो टेक्स्ट है वो उतना बेटर नहीं है Pixellab से Thumbnail kaise bnaye, तो इस टेक्स्ट को भी आप चेंज कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपल सा आपको एक ही ऑप्शन पर रहना है, यहाँ पर आप देख पाएंगे, और इधर यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या मिलेगा आपको, एक टेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलेगा ए बी फॉन्ट का, ठीक है। तो ए बी फॉन्ट पर आपको जाना है। ए बी फॉन्ट पर जाने के बाद यहाँ पर बहुत सारे फॉन्ट मिलेंगे, जो भी फॉन्ट आप लेना चाहते हैं वो फॉन्ट लेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे चेंज होता दिखेगा, ठीक है। मैंने अलग से भी पर्सनली फॉन्ट्स इंस्टॉल कर रखे हैं, तो माई फॉन्ट्स में जाऊंगा तो ये फॉन्ट मैंने अलग से इंस्टॉल किए जो कि इसमें नहीं थे, ठीक है। Pixellab से Thumbnail मैंने यहाँ पर लिखा और ये सारा आ चुका है। अब ये आ तो चुका, अब इसका कलर भी आपको चेंज करना है, इसमें बहुत सारे इफेक्ट्स भी लेने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर Pixellab से Thumbnail ये देखिए व्हाइट व्हाइट है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, एक ही फॉन्ट ऑप्शन पर ही रहना, एक ही ऑप्शन पर ही रहना है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा कलर का एक ऑप्शन। ऊपर देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ ये कलर का ऑप्शन, ठीक है। तो कलर के ऑप्शन पर जाएंगे, अब जो भी कलर आप इसका रखना चाहते हैं वो ले लेंगे, ठीक है। जैसे कि Pixellab से Thumbnail, Pixellab से Thumbnail. अब यहाँ पर एक चीज और है, मैं आपको यहाँ पर बता दूं, देखिए यहाँ पर दोनों तरफ सिलेक्ट है। अब केवल Pixellab को कुछ अलग कलर देना है और से Thumbnail को कुछ अलग, जैसे कि यहाँ पर इसको कलर दे दिया। अब मान लिया Pixellab को कुछ अलग कलर देना है तो जैसे यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेंगे, देखिए Pixellab को कुछ अलग दे दिया और यहाँ पर पूरे को सिलेक्ट करेंगे तो पूरे में जो कलर देना चाहेंगे वो आ जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, केवल इसको अभी समझा रहा हूं। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसका कुछ बैकग्राउंड भी करना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पर बैकग्राउंड के लिए आपको नीचे की ओर आना है, एक ही ऑप्शन पर रहकर इसको सेलेक्ट करके रखना है और बैकग्राउंड पे जाऊंगा और जाने के बाद इसको आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद इसके बैकग्राउंड में आप देख पाएंगे इस प्रकार से बैकग्राउंड आ गया। अब बैकग्राउंड में आप कोई भी बैकग्राउंड यहाँ पर दे सकते हो, इस प्रकार से बैकग्राउंड आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी आप बैकग्राउंड इस प्रकार से इनको इंक्रीज भी कर सकते हो। यहाँ पर देखेंगे तो इस प्रकार से इंक्रीज भी कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो। हालांकि मैं अभी उतनी प्रोफेशनल नहीं, यहाँ पर मैं आपको सब कुछ ए टू जेड प्रोसेस बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें ऐड कर दी। मान लिया आपको कोई और फोटो यहाँ पर ऐड करना है, ठीक है, Pixellab से Thumbnail kaise bnaye तो मैं यहाँ पर जल्दी से लिख देता हूँ, उसके बाद आपको आगे बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर यहाँ पर लिख दिया Pixellab से Thumbnail kaise bnaye। अब मान लिया आपको यहाँ पर YouTube का लोगो वगैरह कुछ भी और ऐड करना है तो उसके लिए सिंपल सा सेम प्रोसेस रहेगा। प्लस के आइकन पर जाना है, प्लस के आइकन पर जाने के बाद फ्रॉम गैलरी पर जाना है, फ्रॉम तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर YouTube का एक ये लोगो जो है पीएनजी में कन्वर्ट कर रखा, तो उसको यहाँ पर मैंने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर इस प्रकार से आ गया और सही पर क्लिक करेंगे तो ये YouTube का लोगो भी आ गया। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर अपने लोगो वगैरह को क्रिएट कर सकते हो। अब दोस्तों सिंपल सा रहेगा, ये सारी चीजें यहाँ पर आपने सीख ली। सीखने के बाद अब आपको इसको सेव भी करना पड़ेगा और बहुत सारी चीजें मैं आपको बहुत सारी चीजें बताऊंगा, तो वीडियो लगभग 25 से 30 मिनट का होगा और यहाँ पर मैं एक शॉर्ट तरीके में बताता हूँ। ये सारी चीजें आप खुद से यूज करिएगा। तो यहाँ पर देखेंगे एरो वगैरह, ये दुनियादारी सब कुछ आपको फिर खुद से यूज करना है और सारी चीजें यहाँ पर बतानी हो कि है ही नहीं कुछ, ठीक है। जितना बताया इतना काफी है। यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट्स भी मिलेंगे। उसके बाद मेन बात रहती है आप इसको एचडी में सेव कैसे करेंगे। तो एचडी में सेव करने के लिए सिंपल सा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला, ठीक है, इसको मिलेगा सेव एच इमेज पर आपको जाना है, सेव एच इमेज पर जाएंगे और उसके बाद नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा कस्टम का एक ऑप्शन। तो कस्टम के ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ पर नीचे मिलेगा आपको अल्ट्रा क्वालिटी में, वेरी हाई से एचडी से भी हाई में, अल्ट्रा क्वालिटी में, तो आप अल्ट्रा क्वालिटी पर क्लिक करेंगे और सेव टू गैलरी पर क्लिक करेंगे और ये जो आपका Thumbnail है आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। अब आप इसको कहीं पर यूज कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूं आप लोग समझ गए होंगे कि Pixellab के द्वारा आपको एक बेहतरीन Thumbnail कैसे क्रिएट करना। और अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझे मैसेज करिए, कमेंट करिए, इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट करिए, मैं आपकी पूरी तरीके से हेल्प करूंगा। तो लव you दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।